इमेजिन करो आप एक बोट में बैठे हो, उस बोट की जो स्पीड है वो है 55 किलोमीटर पर आवर। आप एक जगह जा रहे हो from destination A to B. जब आप ए टू बी जाते हो तो आप स्ट्रीम की डायरेक्शन में जाते हो। जो स्ट्रीम की स्पीड है वो है 5 किलोमीटर पर आवर। आपको वहाँ जाने में लगते हैं 2 घंटे। अब आपको एक कॉल आती है आपके दोस्त की और आपसे वो पूछता है कि आप वापस कितनी देर में आओगे। आपको पता है वापस जाने के लिए आपको स्ट्रीम की उल्टी डायरेक्शन में जाना पड़ेगा। तो आप सोचते हो और आप उसको आंसर देते हो कि मैं टू आवर ट्वेंटी फोर मिनट्स में वापस आ जाऊंगा। आपने कैसे किया ये, चलिए देखते हैं। तो अब अगर हम पता लगाएं कि हमने कैसे वो क्वेश्चन सॉल्व किया, तो देखो यार, आपको दिया हुआ है कि आपकी जो बोट है उसकी कितनी स्पीड है, वो एक मोटर बोट है, उसकी स्पीड है 55 किलोमीटर पर आवर। यानी कि स्टिल वाटर में जब पानी चल नहीं रहा है तो वो इतनी स्पीड तो खुद की होती है उसकी। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, कार के ऊपर तो हम एक ही स्पीड मानते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं बोट की, तो बोट के अंदर हमें देखनी पड़ती है कि कैसे पानी में वो बोट चल रही है, यानी कि वो पानी चलता हुआ है या पानी के अगेंस्ट जा रही है या पानी के साथ जा रही है। एंड हमें दिया हुआ है यहाँ पे कि जो पानी की जो स्ट्रीम की स्पीड है वो है आपकी 5 किलोमीटर पर आवर, राइट। उसने क्या बोला है कि जब वो स्ट्रीम के साथ जा रहा है, यानी कि अगर पानी इस डायरेक्शन में बह रहा है एंड हमारी बोट भी इसी डायरेक्शन में जाती है, तो उसको लगते हैं 2 घंटे फ्रॉम ए टू बी जाने में, ठीक है। लेकिन आपको पता है जब वो बी टू ए आएंगे, हम वापस आएंगे, तो स्ट्रीम की डायरेक्शन तो वही रहेगी, स्ट्रीम तो चेंज नहीं हो जाएगी। यानी कि अगर पानी इस तरफ बह रहा है तो आते वक्त भी पानी इस तरफ ही बहेगा, लेकिन हम ऐसे आएंगे, यानी कि हम पानी को काटते हुए उल्टी डायरेक्शन में आएंगे। तो पहले तो आपको ये सब इमेजिन करना आना चाहिए, ये सब आपको समझ में आना चाहिए। अब अगर हम बात करें तो सिंपल है, बहुत ज़्यादा कंसेप्ट। आपको ये तो पता ही है कि जो आपका फॉर्मूला होता है वो होता है speed is equal to distance upon time, right. अब अगर हम बात करें पहले केस की, इसको छोड़ दो, अभी वापस आने की बात हम नहीं करते हैं। अभी अगर हम बात करें पहले केस की, तो इसमें हमारी स्पीड कितनी है, स्पीड है आपकी बोट की 55 प्लस हम क्योंकि डायरेक्शन में जा रहे हैं तो हम ऐड करेंगे स्ट्रीम की स्पीड को, यानी कि टोटल स्पीड हो जाएगी आपकी 60। डिस्टेंस हमें नहीं पता ए टू बी कितना है, हम डी ले लेते हैं, एंड टाइम वो बोल रहा है हमें लगे 2 घंटे, राइट। तो 2 हम एग्जैक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं, यानी कि डिस्टेंस कितना आ गया, डिस्टेंस आ गया 120 किलोमीटर। इसका मतलब ए टू बी के बीच का जो डिस्टेंस है वो 120 किलोमीटर है। अब उसने क्या पूछा है कि हमें कॉल आई और हमने उसको एग्जैक्ट टाइम बता दिया कि हम इतने बजे वापस आ जाएंगे। वो हमने कैसे किया होगा, पहले तो हमें ये निकालना पड़ेगा कि डिस्टेंस कितना है A to B. A to B distance है आपका 120 किलोमीटर, यानी कि अब हम दोबारा अगर लिखें speed is equal to distance upon time, तो हमारे पास डिस्टेंस तो सेम ही है, 120 कवर करना है, टाइम हमें वो पूछ रहा है इस बार, राइट। एंड स्पीड इस केस में क्या होगी, क्योंकि मैंने आपको बताया हम वापस जा रहे हैं तो स्ट्रीम का जो डायरेक्शन है वो हमसे उल्टा है, यानी कि वो हमारी स्पीड को कट करेगा, तो हम 55 माइनस 5 करेंगे, यानी कि ये हो जाएगा आपका 50।
राइट। अब आपका टाइम कितना आ गया, टाइम आ जाएगा आपका 120 डिवाइडेड बाय 50, जो कि आपका हो जाएगा 12 को आप 5 से डिवाइड करोगे तो फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा ten and two point zero two point four hours. Point four क्या होता है, फोर बाई टेन ऑफ सिक्सटी, यानी कि ट्वेंटी फोर मिनट्स, ठीक है। तो या 2.4 का मतलब हो गया आपका 2 आवर्स एंड 24 मिनट्स। इतना टाइम आपको लगेगा वापस जाने में। क्यों? देखो जब आप स्ट्रीम की डायरेक्शन में आ रहे थे तो आपको कम टाइम लगा क्योंकि आपकी स्पीड बढ़ गई थी, लेकिन अब जब आप स्ट्रीम के ऑपोजिट में आ रहे हो तो आपको 24 मिनट एक्स्ट्रा लग जाएंगे उसी डिस्टेंस को कवर करने में। यही पूरा कंसेप्ट है ऑफ boats एंड स्ट्रीम्स। अब इसी में से आपका एक कंसेप्ट और निकल के आता है, वो क्या है कि यहाँ पे तो आपको बोट की स्पीड दे रखी है और स्ट्रीम की स्पीड भी दे रखी है, लेकिन अगर ऐसा हो कि वो आपको डाउन स्ट्रीम दे एंड आपको अपस्ट्रीम दे। डाउन स्ट्रीम अपस्ट्रीम क्या है जो हमने यहाँ पे निकाले थे। डाउन स्ट्रीम इस केस में क्या होगा, डाउन स्ट्रीम होता है जब आप स्ट्रीम के साथ जा रहे हो, यानी कि डाउन स्ट्रीम होता है आपका स्ट्रीम की स्पीड प्लस बोट की स्पीड, ठीक है। तो वो आपका 60 था इस केस में, एंड आपको अपस्ट्रीम दिया हुआ है। अपस्ट्रीम क्या होता है जब आप स्ट्रीम को काट रहे हो, यानी कि 55 माइनस फाइव, तो अपस्ट्रीम हो गई 50। तो इस केस में आपका डाउन स्ट्रीम है 60 एंड अपस्ट्रीम है 50। अब सोचो क्वेश्चन में आपको ये ना दिया होता बोट की स्पीड एंड स्ट्रीम की स्पीड, एंड आपको ये फाइंड आउट करनी होती। इस केस में तो हमें ये दिया हुआ था इसलिए हमें कोई दिक्कत थी नहीं, हमें कुछ और फाइंड करना था, हमें टाइम फाइंड करना था, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, लेकिन अगर आपको ऐसा क्वेश्चन मिले कि आपको बोट की स्पीड बतानी है कि बताओ बोट की स्पीड क्या होगी इन स्टिल वाटर या फिर स्ट्रीम की स्पीड क्या होगी इन स्टिल वाटर, तो देखो इस केस में आपकी डाउन स्ट्रीम है 60, अपस्ट्रीम है, अ, 50। अब आपको बस एक फॉर्मूला याद रखना है, वो ये होता है कि d plus u by two and d minus u by two. इसका क्या मतलब हुआ, देखो यहाँ पे d प्लस यू यानी कि ये हो जाएगा आपका, आपका 60 प्लस 50 यानी कि 110 डिवाइड बाई 2 एंड ये आपका हो जाएगा यहाँ पे 55, ठीक है। एंड d माइनस यू का मतलब हो गया 60 माइनस 50 बाई 2 यानी कि आपका हो गया 10 divide by 2 is equal to 5। ये क्या निकल के आए हैं आपके, ये देखो ये 55 आपका है बोट की speed in still water and d minus u by two से आपका निकल के आया है स्ट्रीम की स्पीड। यानी कि अगर आपको डाउन स्ट्रीम और अपस्ट्रीम की स्पीड मिली हुई है तो इस फॉर्मूला को यूज करके आप बोट की speed in still water and stream की स्पीड निकाल सकते हैं। D plus u divide by two होती है आपकी बोट की speed in still water, d minus u by two होती है आपकी स्ट्रीम की स्पीड। एंड सिर्फ इतने से कंसेप्ट के साथ ही आपका boats एंड स्ट्रीम्स खत्म हो जाता है यहीं पे। इससे ज़्यादा boats एंड स्ट्रीम के अंदर और कुछ है नहीं, सिर्फ आपको ये पता होना चाहिए, नॉर्मल आपको स्पीड डिस्टेंस टाइम का फॉर्मूला पता होना चाहिए एंड आपको ये कंसेप्ट पता होना चाहिए कि इसका मतलब क्या है डाउन स्ट्रीम अपस्ट्रीम का। सो आप कुछ क्वेश्चंस करते हैं ताकि आपको और समझ में आए कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं एंड कैसे उनको सॉल्व करना होता है। सो अब एक क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है आपको the speed of boat in still water is 45 kilometre per hour, ठीक है। जो दिया हुआ है उसको हाथ के हाथ लिखते जाओ।
45 kilometre per hour still water में स्पीड है। आगे दिया हुआ है कि if in down stream the boat covers a distance of 80 kilometre in 120 minutes, यानी कि डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस है 80 किलोमीटर और टाइम, टाइम आपको दिया हुआ है 1 आवर एंड 20 मिनट्स। अब इसका ध्यान रखना, हम जब भी कैलकुलेशन करते हैं तो हमें करनी होती है स्टैंडर्ड, अ, जो आपके वैल्यूज़ होती हैं, तो आपको आर में ही होना चाहिए, यहाँ पे मिनट में है, कन्वर्ट कर लेंगे इसको बाद में, लेकिन पहले आगे बढ़ लेते हैं। ये कहाँ की बात हो रही है, ये आपकी हो रही है डाउन स्ट्रीम की। डाउन स्ट्रीम का मतलब क्या होता है कि स्ट्रीम के साथ साथ। अब वो कह रहा है how much time will it take to complete the same distance in upstream direction, यानी कि इतना ही डिस्टेंस अगर उसको कवर करना हो, अ, अपस्ट्रीम के अंदर तो कितना टाइम लगेगा। तो सिंपली उसने आपसे टाइम पूछा है, तो ये भी पहले वाले जो हमने सबसे पहले किया उसकी तरह ही है। अब देखो यहाँ पे जो हमें डेटा मिला हुआ है उससे हमें साफ-साफ दिख रहा है कि हम स्पीड निकाल सकते हैं, किसकी, डाउन स्ट्रीम की। स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस है 80, टाइम कितना है 1 आवर एंड 20 मिनट्स, तो 20 मिनट्स को आप कन्वर्ट कर लो किसके अंदर, आवर्स के अंदर, तो ये आपको हो जाएगा 1/3, तो ये आपका हो जाएगा वन, वन बाई थ्री। इसको आप मिक्स फ्रैक्शन है तो उसको कन्वर्ट करोगे थ्री वन से three plus one four by three, तो यहाँ आपका आ जाएगा फोर बाई थ्री। ये थ्री को ऊपर ले जाओ तो ये आपका हो जाएगा eighty into three by four, ये हो जाएगा ट्वेंटी एंड ये आ जाएगा आपका sixty. So 60 kilometre per hour आपकी स्पीड आ गई है किसकी, डाउन स्ट्रीम की। यानी कि जब साथ में जाते हैं बोट और आपका पानी जब साथ साथ में चल रहे हैं तो आपकी स्पीड आती है 60 किलोमीटर पर आवर। अब हमें पता ही है कि 45 किलोमीटर पर आवर तो बोट की है, यानी कि अगर डाउन स्ट्रीम में 60 आ रही है तो एक्स्ट्रा जो 15 है वो स्पीड किसकी होगी, वो स्पीड आपकी स्ट्रीम की होगी। तो ये आपकी स्ट्रीम की स्पीड हो गई। अब यहाँ पे जब आपको अपस्ट्रीम पता लगाना है तो अपस्ट्रीम आपको पता है सिंपली क्या होता है, अपस्ट्रीम होता है जब हम पानी के बहाव के उलट जा रहे हैं, यानी कि हम करेंगे 45 माइनस 15, तो आपकी अपस्ट्रीम की स्पीड हो जाएगी यहाँ पे thirty, 30 kilometre per hour. And distance हमें पता ही है कितना है, डिस्टेंस सेम कवर करना है 80 किलोमीटर। एंड उसने क्या बोला, टाइम पूछा है, तो time is equal to distance upon speed. Distance हो गया आपका 80 एंड ये हो गया आपका 30। Eight by three, eight by three को अब आप टाइम है तो आप कन्वर्ट कर सकते हो इसको, अ, आवर्स के अंदर, तो मल्टीप्लाई कर लो 60 से, तो ये आपका हो जाएगा थ्री, अ, टू एंड हो जाएगा 160 मिनट्स। 160 मिनट्स इज योर आंसर। तो आपका आंसर आ गया है यहाँ पे 160 मिनट्स, या फिर आप इसको कह सकते हैं 2 आवर्स एंड 40 मिनट्स। तो इतना टाइम लगेगा उसको वापस आने में in the opposite direction upstream में। ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, आई होप समझ में आया होगा। एक और करते हैं इसके बाद ताकि आपको और थोड़ी सी क्लैरिटी आए। तो अब हम करते हैं एक और क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि Ram takes twice as long to swim up as to swim down the river. ठीक है, हमें पता है डाउन स्ट्रीम होता है और अपस्ट्रीम होता है। डाउन स्ट्रीम में आप जो करंट है उसके साथ जा रहे होते हो, अपस्ट्रीम में आप उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे होते हो, तो ऑब्वियसली आपको टाइम इस केस में कम लगता है। वो ये कह रहा है अगर आपको डाउन स्ट्रीम जाने में टी टाइम लगता है तो आपको अपस्ट्रीम जाने में ट्वाइस लगता है उसका। ठीक है, आगे कह रहा है, वो कह रहा है कि अब स्पीड जो है उसकी स्टिल वाटर में वो होती है 12 किलोमीटर पर आवर, यानी कि राम की नॉर्मल स्विमिंग स्पीड इतनी है, राइट। अब वो कह रहा है कि what is the speed of the river, हमें रिवर की स्पीड निकालनी है, ठीक है। एक बार पॉज करके खुद ट्राई करो एंड उसके बाद समझना आंसर को, तब आपको बेटर समझ में आएगा। सो, अगर हम यहाँ पे देखें तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि जब भी आपको ऐसे, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने हो तो हमेशा डिवाइड कर लो between downstream and upstream. Downstream में आपको देखो दोनों में ही आपको तीन चीज़ें चाहिए। आपको टाइम के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, आपको डिस्टेंस के बारे में इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए एंड आपको स्पीड के बारे में पता होना चाहिए, तभी जाके आप अपना distance equal to speed into time वाला फॉर्मूला यूज़ कर पाओगे, ठीक है। टाइम का तो हमने रिलेशन निकाल लिया यहाँ पे। डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस तो सेम ही है दोनों केस में, यानी कि एक बार वो नीचे आ रहा है एक बार ऊपर जा रहा है, तो जो कवर कर रहा है डिस्टेंस तो वो एक ही है दोनों केस में, इधर भी डी करता है इधर भी डी करेगा, ठीक है। स्पीड की अगर हम बात करें तो डाउन स्ट्रीम में उसकी स्पीड होगी उसकी खुद की स्पीड प्लस जो स्पीड ऑफ रिवर है, इसको हम लेते हैं एक्स, ठीक है। तो ये आ जाएगा ट्वेल्व प्लस एक्स, यहाँ पे क्या होगा ट्वेल्व माइनस एक्स, क्योंकि ये अपस्ट्रीम है, राइट। अब सिंपली देखो, अगर आप ये वाला फॉर्मूला यूज करते हो distance equal to speed into time, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा distance is equal to twelve plus x और टी। यहाँ पे क्या हो जाएगा distance is equal to twelve minus x और टू टी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टी, यहाँ हो जाएगा माइनस टू एक्स टी, ठीक है, अंदर मल्टीप्लाई कर दिया है, यहाँ पे हो जाएगा twelve t plus x t. दोनों ही इक्वेशन में हमारे पास डी कॉमन है, इसका मतलब हम दोनों को इक्वेट कर सकते हैं। तो अगर हम इनको इक्वेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा twelve plus x t is equal to twenty four t plus minus two x t, ठीक है। ये माइनस टू एक्स टी इधर जाएगा तो ये हो जाएगा थ्री एक्स टी एंड ये बारह टी है, राइट। ये मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, ये आपका बारह टी होगा क्योंकि हमने टी अंदर मल्टीप्लाई किया है। सो ट्वेल्व टी आपका जब उधर जाएगा तो ट्वेंटी फोर टी में से माइनस हो जाएगा, तो आपका बचेगा ट्वेल्व टी वापस से, राइट। अब यहाँ से आप टी से टी कैंसिल कर सकते हैं, तो आपका आ जाएगा three x is equal to twelve and x is equal to twelve by three, यानी कि फोर किलोमीटर पर आवर। ये हो गई आपकी स्पीड रिवर की। तो देखो यार, क्वेश्चंस बनाने को बहुत सारे बन सकते हैं, लेकिन आपको कंसेप्ट समझना है। कंसेप्ट में कुछ भी नहीं है, जो मैंने आपको समझाया है सिर्फ उतनी चीज़ यूज हो रही है एंड आपका ये वाला फॉर्मूला यूज होता है। आपको कुछ वो इन्फॉर्मेशन देगा, या तो जैसे आपने रिलेशन दिया है उसने यहाँ पे टू टी का, ताकि हम लोग एक इक्वेशन फॉर्म कर पाए, वैसा मिलेगा आपको। सो, ऐसे ही टाइप के क्वेश्चन और आते हैं इसके अंदर। एक क्वेश्चन और करेंगे इसके बाद एंड उसके बाद आप और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो अलग अलग जगह से। तो एक क्वेश्चन और करते हैं। इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि Ajay takes four hours more while swimming upstream than downstream, यानी कि अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम टाइम की बात हो रही है, कितना डाउनस्ट्रीम में अगर उसको टी लगता है तो यहाँ पे उसको टी प्लस फोर लगता है, right. He takes four hours more. Then वो कह रहा है his speed in still water is ten kilometre per hour, the speed of stream is two kilometre per hour, what is the distance. ठीक है, डिस्टेंस देखो पहली बात तो दोनों केस में सेम ही होगा क्योंकि वो अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम में जा रहा है, वो कोई उसने जगह चेंज नहीं करी अपनी, तो डिस्टेंस दोनों केस में सेम होगा।
बात रही स्पीड की, उसने हमें दोनों दे रखी है यहाँ पे। उसने हमें बोला है कि जो स्ट्रीम की स्पीड है वो है टू किलोमीटर पर आवर और उसकी खुद की स्पीड है टेन किलोमीटर पर आवर, यानी कि अप स्ट्रीम के अंदर क्या हो जाएगा, टेन माइनस टू हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम में क्या हो जाएगा, टेन प्लस टू हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा आपका ट्वेल्व एंड यहाँ पे हो जाएगा आपका eight kilometre per hour, kilometre per hour, right. अब हमें कुछ भी नहीं करना है। देखो डी हमें दिया हुआ है, डिस्टेंस क्या होता है, डिस्टेंस होता है स्पीड इंटू टाइम अगेन, तो एट टी प्लस फोर एंड यहाँ पे हो जाएगा आपका डिस्टेंस अगेन ट्वेल्व टी, ठीक है। दोनों को इक्वेट कर दो, ये आपका हो जाएगा एट टी प्लस थर्टी टू और यहाँ पे आप ले आओगे तो ये आपका हो जाएगा ट्वेल्व टी। इस एट टी को यहाँ पे ले आओ तो आपका हो जाएगा thirty two is equal to four T, ठीक है। एंड टी को यहाँ रखोगे थर्टी टू डिवाइड बाय फोर करोगे तो आपका हो जाएगा टू एट। तो ये आपका टी आ गया है यहाँ पे एट, यानी कि टाइम है ये एट आवर्स। अब टाइम हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं, हमें चाहिए क्या था, हमें डिस्टेंस चाहिए था, तो आप डायरेक्टली ये जो एट आया है इसको यहाँ पे पुट कर दो तो आपका डिस्टेंस हो जाएगा ट्वेल्व इंटू एट, वो होता है आपका सिक्स एंड नाइन्टी सिक्स किलोमीटर्स, ठीक है। Ninety six kilometre is the answer. So इसी टाइप के क्वेश्चंस और आते हैं आपके एग्जाम के अंदर, मैंने आपको पूरा कंसेप्ट समझा दिया है, और क्वेश्चन प्रैक्टिस करना ताकि आपका ये जो, अ, पार्ट है स्ट्रॉन्ग हो जाए। एंड अगर कोई भी आपको क्वेश्चन आए बोट्स एंड स्ट्रीम के रिलेशन में आपके एग्जाम में तो आप उसको कर पाओ। So that's it for today's video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी देन लाइक करना, शेयर करना and I will see you in the next video. Thank you.